दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे tula love rashifal मार्च 2024। मार्च का महीना कैसा रहेगा आपके लिए, आपकी लव लाइफ के लिए, आपकी मैरिड लाइफ के, आपके रिलेशनशिप के लिए, आइए जानते हैं। दोस्तों लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों गोचर में जो स्थितियां बदलती हैं, जो परिवर्तन होते हैं, ग्रहों के जो बदलाव होते हैं, ग्रहों के जो राशि परिवर्तन होते हैं, उन्हीं परिवर्तनों से हम आपको बताते हैं कि आपकी लाइफ में क्या बदलने वाला है। आपकी जो कुंडली होती है ना, वो कुंडली आपकी पूरे जिंदगी भर की होती है कि आपके पूरे जिंदगी में आपके साथ में क्या होगा उस कुंडली से जाना जा सकता है। लेकिन जो गोचर कुंडली होती है वो आपकी लग्न कुंडली होती है, आपका जन्मांग होता है, आपके जन्म कुंडली, और ये होती है आपकी गोचर कुंडली। गोचर कुंडली का मतलब होता है कि आपके ठीक व्यवहार, व्यक्तित्व यानी कि आपके जन्म में जो लिखा हुआ है उसको भी व्यवस्थित करने वाली कुंडली या उसको भी व्यवस्थित करने वाला भाग्य। आपके अच्छे कर्मों की वजह से, आपके बुरे कर्मों की वजह से जो आप वर्तमान में करते हैं उससे जो प्रभाव आपके जीवन पे पड़ता है वो है गोचर कुंडली। जैसे आपका जन्मांग, आपकी जन्म कुंडली जो बनी है वो बनी है आपके कर्मों के, यानी कि प्रारब्ध, पूर्व जन्म के कर्मों के आधार पे प्रारब्ध की कुंडली। और ये जो गोचर है ये आपके इसी जन्म के रोज के दिनचर्या में करने वाले कर्मों से आपको फल दिलाती है। ये बहुत ही सटीक और सही तरीका है बताने का और एहसास कराने का कि गोचर क्या है। हम आपको बताएंगे कि आपके लिए मार्च का महीना आपकी लव लाइफ को यही गोचर कैसे बदलने वाला है, क्या बदलाव आने वाले हैं और ग्रह गोचर में कौन से योग दुर्योग बन रहे हैं जो आपके लिए फायदेमंद या नुकसानदायक हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो लोग सिंगल हैं उनकी, उसके बाद में लव लाइफ की, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन की, मैरिड लाइफ की, सब कुछ बताने के बाद में वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे तीन राशियों के नाम। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका होता है तो आपके लिए ये महीना लकी बन जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गोचर में जो योग दुर्योग हैं उनकी बात कर लेते हैं। 14 मार्च को मीन में सूर्य जाएंगे और ये मीन राशि में उच्चाभिलाषी हो जाते हैं, यानी कि उच्च से 50% फल देने लगते हैं मीन में पहुंच के। दूसरा, 15 मार्च को कुंभ में मंगल का प्रवेश। मंगल कुंभ राशि में जाकर के कुछ हद तक नेगेटिव प्रभाव भी देते हैं और शनि के साथ में युति बनाएंगे तो ज्यादा विध्वंस कराएंगे। अब आपके किस रिश्ते में क्या होगा वो हम आगे आपको बताएंगे। 7 मार्च से कुंभ में शुक्र का प्रवेश होगा। शुक्र कुंभ राशि में अच्छे माने गए हैं, जो कि प्रेम के कारक हैं, यानी कि लव लाइफ में बहुत ज़्यादा जो एक दूसरे में रुचि पैदा होती है ना, एक दूसरे के फिजिकल एक्टिविटी को देख करके या बहुत ज़्यादा एक दूसरे से आकर्षित जो होते हैं वो शुक्र की वजह से होते हैं। मतलब आपके पार्टनर की आप में अगर रुचि बनी है तो आपके वो सौ नखड़े सहेगा। बात करते हैं और जो परिवर्तन है, बुध का परिवर्तन। 7 मार्च को मीन में बुध जाएंगे और मीन में बुध हो जाते हैं नीच राशि के। नीच राशि यानी कि वहां पे वो बुरा फल देते हैं और अब इतना बुरा देंगे कि आपने सोचा भी ना हो, क्योंकि वो राहु के साथ में युति भी बनाएंगे और जड़त्व दोष का निर्माण भी कर देंगे। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि इसी दोष की वजह से 70 से 80% रिश्ते खत्म हो जाते हैं या खराब हो जाते हैं, या बहुत ज़्यादा उनके प्रेम के धागे में गांठें लग जाती हैं। इसलिए इस दोष के लिए आपको कुछ नियम भी बताएंगे, उनको फॉलो करना चाहिए आपको, जिससे आपका रिश्ता खराब ना हो। और 26 मार्च को मेष फिर बुध में चले जाएं, बुध मेष में चले जाएंगे। ये जानकारी थी गोचर की। अब जानते हैं राशिफल। सबसे पहले बात करेंगे जो सिंगल हैं उनकी। अब पहली स्थिति कि आप अगर बिल्कुल सिंगल हैं तो आपके लिए स्थिति बहुत ही ज़्यादा खास बन रही है। यहाँ पर आपकी लाइफ में कोई व्यक्ति आने वाला है। आपके मंगल द्वितीयेश बनते हैं और तृतीयेश गुरु बनते हैं। गुरु का सप्तमस्थ होना यानी कि कहीं ना कहीं जिस व्यक्ति को आप पहले से पसंद करते हैं वो व्यक्ति आपको मैरिज का प्रपोजल दे सकता है या मैरिज का कमिटमेंट दे सकता है। वो व्यक्ति जिससे आप पसंद करते हैं, ना कि लव लाइफ, केवल पसंद करते हैं, वो आपको मैरिज के लिए प्रपोज कर सकता है। लेकिन द्वितीयेश मंगल पंचम में जाना यानी कि ये तय है कि आपकी लाइफ में कोई ना कोई अच्छा व्यक्ति आने वाला है। यहां तक स्थिति बहुत सुंदर है। बात करेंगे लव लाइफ की, तो लव लाइफ में गलत फहमियां बहुत बनेंगी। थर्ड पार्टी की गलत फहमी, जबकि कोई थर्ड पार्टी होगी नहीं, लेकिन आपको लगेगा। बहुत ज़्यादा कलेश की स्थिति, झगड़े होना, कलेश होना, और 16 मार्च के बाद में बहुत ज़्यादा बहस होने लगना आप दोनों में, और इसी वजह से रिश्ते होते हैं खराब। खास करके बार बार ब्लॉक अनब्लॉक करने की स्थिति बनेगी और ये आपके पार्टनर आपको करेंगे, क्योंकि उन्हें आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें होंगी और वो उम्मीदें पूरी आप नहीं कर पाएंगे, इस वजह से ऐसा होने वाला है।
तो अब इस बुध राहु के जड़त्व दोष से थर्ड पार्टी की बातें होंगी और थर्ड पार्टी की वजह से बहुत सारी गलतफहमियां होंगी। हो सकता है कि यहाँ पर आप अपने किसी दोस्त से अपने पार्टनर की बात करवाएं या फैमिली मेंबर से बात करवाएं और उस तीसरे व्यक्ति की वजह से गलतफहमियां और बढ़ जाएं। तो आपके कैरेक्टर के बारे में बहुत कुछ उल्टा सीधा सोचने लगे पार्टनर आपके। ऐसा हो सकता है कि वो आपको बहुत ज़्यादा आरोप भी लगाएं और बहुत ही ज़्यादा बदतमीजी वाली बातें भी करें, अभद्र भाषा का प्रयोग भी करें और इससे आपका रिश्ता टॉक्सिक बनेगा, ख़राब होगा। अब इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि किसी थर्ड पर्सन से बात ही नहीं करानी है अगर कराना चाहते हैं। दूसरा सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपको किसी भी तरीके से किसी भी तरीके से ऐसे डील करना है कि आप उस व्यक्ति की अहमियत करते हैं और उसकी उम्मीदों पे खरा उतरने की कोशिश कर रहे हैं। ये सब चीज़ तो करनी करनी है। एक चीज़ ये भी है कि आपको बोलना कम है, सुनना ज़्यादा है, ये नियम भी फॉलो करना होगा तो आप बच जाएंगे। अब बात करते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की। और एक चीज़ और है, लव लाइफ में फैमिली को फैमिली से बात कराने की कोशिश मत करें तो अच्छा है, ना करें तो अच्छा है। बात कर लेते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की। तो नो कॉन्टैक्ट में स्थिति बहुत ख़राब है, गलत फहमियाँ बनेंगी, इसलिए बातचीत सही ढंग से नहीं हो पाएगी। हो सकता है कि बातचीत हो भी आपकी 7 मार्च से 26 मार्च के बीच में, लेकिन बातचीत अच्छी ना होने ना होने की वजह से पैचअप नहीं हो पाएगा। 26 मार्च के बाद में अगर डिस्कस करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, पैचअप करना चाहते हैं, तो फिर भी उम्मीद है कि कुछ बात बन सकती है। अब बात कर लेते हैं मैरिड लाइफ की। तो मैरिड लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ समय है, बहुत ही अच्छा रहेगा। बस थोड़ा सा ईगो पे कंट्रोल रखें, क्योंकि आपको घमंड ईगो कुछ ज़्यादा ही होगा इस बीच में और आप अकड़ दिखाएंगे तो उससे थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं पार्टनर, लेकिन वैसे बहुत अच्छा है। बल्कि पार्टनर नहीं, पार्टनर की फैमिली ज़्यादा परेशान होगी, इस वजह से थोड़ा सा पार्टनर भी आपको परेशान करें या उस तरीके से उन्हें भी दिक्कत हो, लेकिन वैसे मैरिड लाइफ बहुत अच्छी है। और मैरिड लाइफ में भी ये प्रॉब्लम थोड़ी बहुत बनेगी कि बातचीत वाली, गलत फहमी वाली, लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं हो पाएंगी और वो तब ज़्यादा होंगी जब आप अपने पार्टनर से अच्छे से बात नहीं करेंगे। तो अगर उनकी फैमिली और उनसे अच्छे से बात करते रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बल्कि मैं ये कहूँगा उनकी फैमिली से भी बहुत ज़्यादा बोलें ना, बल्कि उन्हें सुनें। सुनने से ज़्यादा फ़ायदा है, बकबक करने से फ़ायदा नहीं है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर आपसे दूरियां बनाएंगे। अब वो आप में इंटरेस्टेड नहीं है ऐसा भी दिखाएंगे, और हकीकत ये होगा कि वो आपको छोड़ देने की बातें भी करने लगेंगे कि अब मुझे अपने काम पे फोकस करना है, ये सब बातें वो करते रहेंगे और इससे आपको बड़ी दिक्कत होगी। लेकिन आपका रिश्ता लगभग ख़त्म सा हो जाएगा और ये आपके लिए बड़ा ही आश्चर्यचकित करने वाला समय होगा कि ऐसा कैसे हो गया। दोस्तों, यह था आपका लव rashifal. आप जानते हैं तीन राशियों के नाम।
पहली राशि है मिथुन राशि, दूसरी राशि तुला राशि और तीसरी राशि कुंभ राशि है। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके होते हैं तो आपके लिए ये महीना लकी बन जाएगा। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।